आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक विशेष प्रकार का पोहा जो देखने में एकदम ग्रीन है, हेल्दी है और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है।
हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Healthy Homes में आपका स्वागत है।
सबसे पहले हम इसके लिए एक चटनी तैयार कर लेंगे, जिसमें लिए हैं करीब आधा कप पुदीने के पत्ते, एक कप धनिया की पत्ती, तीन चार हरी मिर्च, दो चार लहसुन की कलियाँ, एक चम्मच जीरा और आधा नींबू का रस निचोड़ लेंगे। करीब एक टीस्पून ऑयल डाल देंगे, एक चम्मच नमक और आधा चम्मच चीनी। इन सबको अच्छा से फाइन पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए हमारा पेस्ट बनके तैयार हो गया है। अब एक कढ़ाई में करीब दो tablespoon ऑयल डालेंगे। इसमें डाल देंगे एक चम्मच राई और एक चम्मच जीरा। इसको थोड़ा सा भुनने देंगे। करीब दो चम्मच कटी हुई मिर्च डाल देंगे। अगर मिर्च तीखी ज़्यादा है तो कम ही डालिए। पोहा हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। यहाँ तक कि पौराणिक कथाओं में भी पोहे का उल्लेख मिलता है। ऐसी बात सुनने को मिलती है कि गरीब सुदामा जब अपने मित्र भगवान कृष्ण से मिलने द्वारिका गए थे तो वह उनके लिए उपहार स्वरूप पोहा लेकर गए थे। भगवान कृष्ण को पोहा इतना पसंद आया कि उससे खुश होकर भगवान ने सुदामा की गरीबी दूर कर दी थी। अब एक बड़ा प्याज कट करके ले लिया है, इसको भी डाल देंगे। पोहा कई तरह से अपनी अपनी पसंद का लोग बनाते हैं। जो भी सब्जियां हमें पसंद और अवेलेबल हों इसमें डाल सकते हैं। एक शिमला मिर्च भी लंबाई में कट करके लिया है, इसे भी डालेंगे और इनको करीब तीन चार मिनट तक भूनेंगे। अभी मेरे पास प्याज और शिमला मिर्च ही अवेलेबल है और चूँकि मुझे green Poha बनाना है इसलिए मैं टमाटर का यूज़ नहीं कर रही हूँ। बाकी जो भी सब्जियाँ अपने पास हों डाल सकते हैं अपनी पसंद के अनुसार। आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। अगर आप पसंद करते हो तो इसमें लाल मिर्च पाउडर भी इस समय डाल सकते हैं। प्याज और शिमला मिर्च थोड़ा कुक हो गए हैं। अब इसमें वो जो ग्रीन चटनी हमने पीस के रखी थी वो भी इसमें डाल देंगे। अब हाई फ्लेम पर दो तीन मिनट तक इसे पकाएंगे। फ्रेंड्स, हमारी ये वीडियो आपको कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर पसंद आ रही है तो प्लीज़ एक लाइक भी ज़रूर कर दीजिए और ये भी बताइए कि आपने कभी green Poha बनाया है। अगर नहीं बनाया है तो प्लीज़ ट्राई करें, बहुत ज़्यादा पसंद आएगा घर में सभी को।
आपके यहाँ हफ्ते में कितने बार पोहा बनता है? हमारे यहाँ तो करीब हफ्ते में दो बार तो ज़रूर पोहा बन जाता है, कभी ग्रीन कभी येलो। अब इसमें करीब 4 कप पोहा मैंने धो के रख दिया था, इसको डाल देंगे इसमें और अच्छे से मिक्स करेंगे। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल में नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी दबा दीजिएगा, जिससे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाएगी। फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब 2-3 मिनट के लिए इसे ढक देंगे। करीब 2 मिनट हो गए हैं, पोहा सर्व करने के लिए रेडी है। अब इसमें फ्राई किए हुए मूंगफली के दाने मिक्स कर देंगे। मूंगफली के दाने अगर पहले से डाल देते हैं तो इनका क्रंचीपन ख़त्म हो जाता है, इसलिए पोहा पूरा तैयार होने के बाद इसमें मूंगफली के दाने डालेंगे और इसे सर्व करेंगे। अब फटाफट से प्लेटिंग कर लेते हैं अपने मनचाहे तरीके से। Thanks for watching. अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ।